प्रधानमंत्री मोदी अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप को हमेशा से आगे करते आए हैं और ट्रंप भी ऐसा करते हैं।
On the outside, he looks like he's your father. He's the nicest, total killer.
अमेरिकी इतिहास के अंदर किसी भी दूसरे राष्ट्र अध्यक्ष का इतना बड़ा सम्मान नहीं हुआ जितना हुआ था howdy modi के अंदर।
Today we honor all of the brave American and Indian military service members who work together to safeguard our freedom.
और भारत के इतिहास के अंदर अंग्रेजों के जाने के बाद में आजाद तौर के ऊपर इतना बड़ा सम्मान किसी भी अन्य राष्ट्र अध्यक्ष का नहीं हुआ जैसे हुआ था namaste trump में।
My true friend, Prime Minister Modi.
Bharat की डिप्लोमेसी के अंदर दूसरे देशों की हर एक बात को अच्छा बताना जारी रहा, मगर ये रिलेशनशिप कुछ अलग है। जैसे ही अमेरिकी राष्ट्रपति के रिजल्ट आते हैं, भारत के अंदर बहुत सारे लोग Trudeau को बधाइयां देने शुरू कर देते हैं, क्योंकि सबको पता था कि यहां क्या खेल हो चुका है। पिछले चार साल से अमेरिका और भारत के रिश्ते खराब हुए हैं और उसी के साथ में कनाडा भारत के रिश्ते तो बिल्कुल खत्म हो चुके हैं। और इसके अंदर एक जो सबसे बड़ी कमी थी वो ट्रंप की थी, जो वापस आ चुके हैं। अमेरिका में ट्रंप के समर्थन करने वाली सबसे बड़ी पार्टी के जो लीडर हैं शलभ कुमार, वो कहते हैं कि ट्रंप के आते ही ये अलगाववाद वाला मुद्दा तुरंत खत्म करेंगे। पिछले चार साल से ये जो बीमारी कनाडा और यूएस के अंदर पनप रही थी, इसको जानबूझकर पनपाया गया था, इसका कोई मीनिंग नहीं था और इलेक्शन के रिजल्ट के अंदर ये साफ तौर से सामने आ गया। अमेरिका के एक और सेनेटर बड़े स्तर के ऊपर ऐलान करते हैं कि पीएम मोदी और donald trump के साथ में पूरे विश्व की इकोनॉमी सुधरेगी, क्योंकि ये दोनों के दोनों नेता जानते हैं एक दूसरे के साथ काम कैसे किया जाता है। इस बारे में कोई दो राय नहीं है कि अमेरिका की स्थिति खराब है, कनाडा की भी है, पूरे वर्ल्ड की स्थिति इस समय खराब हो रही है और इसको बचाने के लिए सबसे बड़ा जो असर था वो ट्रंप का हो सकता है, उसके अंदर भारत साथ देगा। अभी से कयास लगाए जा रहे हैं। ये जो चुनाव है इसका असर कनाडा के अंदर भी पड़ेगा। एक बहुत ही बड़ा इंस्टीट्यूट एंगस रीड इंस्टीट्यूट, उसने पोल किया था और पोल के अंदर सामने आया कि अगर कमला हैरिस जीतती हैं तो कैनेडियन जनता ये चाहेगी कि Trudeau आगे जाएं, मगर donald trump अगर जीत जाते हैं तो उनका खेल खत्म होना तकरीबन तय है। बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की और Trudeau की जो नीतियां हैं ये पॉलिटिक्स के ऊपर ज्यादा आधारित थी, इनको Economics के ऊपर ज्यादा पकड़ नहीं थी और ये दूसरों को दबा के आगे बढ़ना चाह रहे थे, मगर ट्रंप तो खुले खिलाड़ी हैं। भारतीय मीडिया के अंदर भी इस प्रकार की खबरें 16 अक्टूबर से आ रही हैं, जिस समय तक मतदान भी नहीं हुआ था, कि अगर ट्रंप सामने आते हैं तो ये सेपरेशन वाला जो बीमारी है ये धुआं धुआं हो जाएगा। ट्रंप एक इकोनॉमिस्ट हैं, देशभक्त लीडर हैं, उनको केवल और केवल अपने देश की पड़ी है और उनको चाहिए डील। आप डील दीजिए, उसके बाद में जो काम उनसे करवाना है करवा लीजिए। मोदी का भी तकरीबन वही विजन है जो ट्रंप का है, आप डील दीजिए और काम करिए। गांव के अंदर जैसे पंचायत के अंदर बैठी पॉलिटिक्स होती है वो बनता जा रहा था पूरे के पूरे विश्व की पॉलिटिक्स का।
कि काम किसी को करना नहीं है, तू मेरी टांग खींच मैं तेरी टांग खींचूं, मगर अब ये बहुत ही तेजी से बदलने वाला है। तो आखिर ट्रंप जब दोबारा से यहां पावर के अंदर आए हैं तो भारत और यूनाइटेड स्टेट्स के बीच के अंदर जो ट्रेड है उसका आखिर क्या होगा? ट्रंप ने ये खुद ने कह रखा है कि वो टैरिफ बढ़ाएंगे और वो भारत को ये भी मानते हैं कि वो बहुत ज्यादा एब्यूजर है इस फ्री ट्रेड का, इसके ऊपर लगाम लगाएंगे, मगर इसका असर भारत के ऊपर कम और चीन पर ज्यादा होगा क्योंकि ज्यादा एक्सपोर्ट्स वहां से होते हैं, चीन की कमर टूट जाएगी। बहुत ही नए प्रकार के ट्रेड्स जो कि चीन अपने टैरिफ को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, भारत की तरफ से वो अब शुरू हो सकते हैं। और साथ ही के अंदर ट्रंप तो ये कहते हैं कि तुम जो ट्रीटी दोगे हम भी देंगे। आज के समय भारत के अंदर अमेरिका के बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं, उनके ऊपर ड्यूटी लगती है, भारत को बस उनको खोलना है, उनको इस प्रकार से खोलना है कि उनकी ड्यूटी कम हो जाए और अमेरिका खोलने को बिल्कुल तैयार है, मगर चाइना इस बात के लिए बिल्कुल राजी नहीं हो सकता क्योंकि इसका असर उसके ऊपर 10 गुना ही नहीं 100 गुना ज्यादा पड़ने वाला है। भारत पर इतना नहीं पड़ेगा, थोड़ा पड़ेगा। 2020 के अंदर जो महामारी आई थी उसकी वजह से पूरे के पूरे विश्व के अंदर अनेक सरकारें बदल गई, इसका असर ट्रंप को झेलना पड़ा और मोदी सरकार के ऊपर भी इसका थोड़ा बहुत असर हुआ था। पावर के अंदर आने के बाद में जो बाइडन की पार्टी ने अपने वोट्स को बढ़ाने शुरू किए, उनको भी ये बात का पता था कि अगली बार ये महामारी वाला फैक्टर नहीं चलेगा और उन्होंने बहुत ही गलत कदम खेलकर अलगाववादियों को आगे करने का फैसला किया। वोट पॉलिटिक्स होती है वो हर जगह चलती है, किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री के अंदर ये तो चलेगी ही चलेगी, मगर ये जो दांव आप खेलते हो इसका असर दिखाई देता है इलेक्शन के अंदर, जिनका रिजल्ट अब आ चुका है। लोकतांत्रिक पार्टी के अंदर कुछ तो होते हैं कट्टर समर्थक और कुछ जगह होती है जहां पर उनके कैंडिडेट्स को सीट जीतनी है, मगर जो स्विंग जगह होती है वहां पर छोटी कम्युनिटीज ज्यादा महत्व रखती हैं, जैसे कि इंडियन अमेरिकन कम्युनिटी जो कि काफी रिच भी है और वो अपना भला बुरा देखती है। भारतवंशी लोग होते हैं, उनको काम धंधे से लेना देना होता है, उनको बिना काम के पचड़े के अंदर पड़ने की आदत नहीं है और ये बिना काम के पचड़े पिछले कुछ समय से अमेरिका के अंदर उनके लिए बढ़ते जा रहे थे। देखा जाए तो परंपरागत तौर पर ये हमेशा से बाइडन की पार्टी यानी कि डेमोक्रेटिक पार्टी को ही वोट देते आए हैं। कमला हैरिस जो है वो इंडियन ओरिजिन और कही जा रही थी, मगर बाद में उन्होंने मना कर दिया, मेरा कोई इंडियन से लेना देना नहीं है, मैं तो ब्लैक अमेरिकन वुमेन हूं। इस बात का हालांकि इंडियन वोटर्स के ऊपर फर्क नहीं पड़ना था, मगर ट्रंप ने भी एक बड़ा ट्रंप कार्ड चला था कि अपने जो वाइस प्रेसिडेंट हैं ऐसे आदमी को चुना जिनकी वाइफ भारतवंशी हैं। इंडियन अमेरिकन का अमेरिका के अंदर बहुत बड़ा प्रभाव होता है। वो इस प्रकार से देखा जा सकता है कि इस समय भी छह ऐसे सांसद हैं जो कि इंडियन अमेरिकन हैं और अभी तो रिजल्ट सारा आया नहीं है, सातवां भी बन सकता है, यानी कि भारत का प्रभाव बहुत बड़ा है। पूरे अमेरिका के अंदर अगर भारतवंशियों के वोट मिला लिए जाएं तो भी वो सात सीट जीतने के लिए काफी नहीं है। अगर सात भारतीय ओरिजिन के लोग वहां पर सीटें जीत रहे हैं, इसका मतलब वो बहुत ज्यादा प्रभावशाली हो चुके हैं। इंडिया के अंदर G20 की मीटिंग हुई थी, वो एक आखिरी मौका था बाइडन के लिए मोदी के साथ के अंदर पैचअप करना और भारत के साथ रिश्ते सुधारने का, मगर वो ऐसा कर नहीं पाए, वो अलग ही दुनिया में थे। चार साल से यही चल रहा है। अमेरिका के अंदर राष्ट्रपति हैं जो उनके चुने हुए हैं, उसके ऊपर हमें क्या कहना, मगर उनके हाव भाव, उनके काम करने का तरीका ऐसा लगता था कि वो खुद नहीं कर रहे, कोई उनसे करवा रहा है। और जब आप किसी के कहे अनुसार चलेंगे तो आप डिसीजन ढंग से ले नहीं पाएंगे। केवल डेढ़ दो महीने पहले मोदी अमेरिका भी जाते हैं और अमेरिका के अंदर उनको यूनाइटेड नेशन के अंदर उनका बहुत ज्यादा जरूरी काम था और इसके लिए कहा गया कि वो एक और मौका दे सकते हैं बाइडन को रिश्ते सुधारने का, मगर ऐसा हो नहीं पाया। बाइडन के साथ में मोदी की मीटिंग होती है, मगर उसके पहले ये लोग क्या करते हैं, ये जाकर उन अलगाववादियों को जो गिने चुने सौ दो सौ ही हैं उनके साथ में मीटिंग कर लेते हैं। ये बात मीडिया के अंदर लीक हो जाती है, भारत को ये बात पसंद नहीं आती और भारी मन से भारत के प्रधानमंत्री वापस भारत के अंदर आ जाते हैं। मगर जब भी ये यहां वाले प्रधानमंत्री का मन भारी होता है तो कुछ ना कुछ घटनाक्रम तो होता है। पूरी तरीके से बाइडन इस बात को लेकर चूक गए कि जो सारे के सारे सिख हैं उनका कोई लेना देना नहीं है इस सेपरेटिस्ट मूवमेंट का, ये गिने चुने लोग हैं और ये उनको भारी पड़ गई। उस समय भारत के जो विदेश मंत्री जयशंकर हैं उनसे एक जगह चर्चा भी हुई थी और कहा भी गया था कि भारत के अंदर जो इंटरनल अफेयर्स हैं उसके अंदर अमेरिका इस प्रकार से हस्तक्षेप कर रहा है। तो जयशंकर ने हालांकि ये कहा था कि जो अमेरिका हमारे बारे में कह सकता है तो वो अपने बारे में सुनने के लिए तैयार रहे, मगर ऐसा हुआ नहीं, ये केवल वार्निंग थी। जिस समय मोदी अमेरिका गए थे और भारी मन से वापस लौट रहे थे, उस समय ये बात भी मानी जा रही थी कि वो donald trump अपने जो बहुत ही अच्छे दोस्त हैं उनके साथ में मागा के अंदर, यानी कि मेक अमेरिका ग्रेट अगेन वाली जो उनकी मुहिम है उसमें भी वो आकर ट्रंप कार्ड की तरह खेल सकते हैं, मगर उन्होंने मना कर दिया। अमेरिका के बहुत सारे ऑफिशियल्स भारत के ऑपोजिशन वाले लोगों से मिलते हैं और ये इंटरनल मैटर्स के अंदर हस्तक्षेप है, मगर भारत ने इस परंपरा का इस प्रकार से जवाब नहीं दिया है, खुले तौर के ऊपर बिल्कुल भी जवाब नहीं दिया। खुले तौर पर मोदी जाकर ट्रंप से नहीं मिले, अंदर जो हुआ है वो तो हुआ होगा। ये बात इसलिए काफी बड़ी है क्योंकि ट्रंप ने खुद ने भी ये जारी कर दिया था बयान कि जब नरेंद्र मोदी अमेरिका आएंगे तो वो उनके साथ में मिलेंगे। इसका मतलब भारत के ऑफिशियल्स और ट्रंप के जो साथी हैं उनके साथ में कोई चर्चा जरूर हुई होगी, मगर ऑफिशियल मीटिंग नहीं हुई। सौ बात की एक बात है कि जब ट्रंप चुनाव जीते हैं और जैसे ही ये बात पता पड़ी है, सबसे पहले सबसे आगे बढ़कर मोदी ने उनको शुभकामनाएं दी हैं और उनके ऐसा करते ही सब समझ गए कि पिछले इतने महीनों से क्या चल रहा था। पूरे विश्व के साथ में अमेरिका के जो रिश्ते रहने वाले हैं और किसी अन्य कंट्री के साथ में रहने वाले हैं उसके अंदर बहुत ही बड़ा असर पड़ता है राष्ट्राध्यक्षों का आपस के अंदर किस प्रकार का व्यवहार है। जिस प्रकार से सैंक्शंस को ऐसे डिजाइन किया जाता है कि वो सामने वाले को नुकसान हो, उसी प्रकार से टैरिफ्स को भी इस प्रकार से डिजाइन किया जा सकता है कि ज्यादा नुकसान चाइना का हो और फायदा के अंदर भारत आ जाए। ट्रंप एक देशभक्त लीडर है, उनको केवल अपने लोगों का भला चाहिए, अपने देश की प्रॉस्पेरिटी चाहिए, जैसा कि मोदी यहां पर करते हैं। अपने यहां पर लोगों के स्लीपर सेल चलाना, उनके बाद के अंदर उनको परेशान करना, इसमें समय व्यर्थ करने के बजाय तुम मुझे डील दो मैं तुम्हें डील दूंगा, इस पर ज्यादा काम होता है। और इसीलिए माना जा रहा है कि ये सेपरेटिस्ट मूवमेंट को जो थोड़ी बहुत हवा देकर भारत को प्रेशराइज करने की कोशिश की जा रही थी, ये धुआं धुआं होने वाले हैं। मसला यह है कि donald trump और Trudeau के बीच के अंदर रिश्ते कोई खास अच्छे है नहीं। ट्रंप एक बहुत ही करिश्माई लीडर हैं जो कि काम पहले करते हैं, सोचते बाद में हैं। Trudeau की इस समय जो स्थिति है वो कुछ ऐसी स्थिति है जैसे कि भारत के अंदर उन लोगों के लिए स्थिति है जो पूरा साल तो बैठकर मटन चिकन उड़ाते हैं और दिवाली के ऊपर बैठकर एनिमल राइट्स उनको याद आ जाती है। भारत के अंदर बहुत सारी चेंजेस चार साल के अंदर आए हैं, मगर जो सबसे बड़ा चेंज आया है जिसको कोई समझ नहीं पाया कि इस मामले के अंदर भारत के ज्यादातर लोग Trudeau को शुभकामनाएं क्यों दे रहे हैं जब ट्रंप जीते हैं, क्या वो उनको चिढ़ाना चाहते हैं? यूक्रेन वाले मसले के अंदर भी ट्रंप ने कहा था कि मैं आते ही युद्ध को रुकवा दूंगा, क्या वो ऐसा कर पाएंगे? और गजा के अंदर जो चल रहा है उसके अंदर भी ट्रंप क्या डिसीजन लेते हैं, ये तीन चार दिन के अंदर ही स्थिति क्लियर होने वाली है। अमेरिकी चुनाव का पूरे विश्व के ऊपर असर पड़ता है, भारत के ऊपर पड़ेगा चाहे कोई माने या नहीं माने। और ये जो रिजल्ट आए हैं आज के समय देखा जा रहा है कि ये भारत के पक्ष के अंदर आए हैं, भारत को आगे ले जाने के लिए आए हैं और इसके अंदर भारत के राष्ट्र प्रमुख यानी कि नरेंद्र मोदी का एक अहम योगदान है उनके निजी रिलेशंस का। देखते हैं आगे क्या होता है। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।